नेट के कपड़े की dhoti salwar काफ़ी सुंदर और क्लासी लगती है, फंक्शनल लुक देती है। तो इसे बनाने का बहुत ही आसान तरीका वीडियो में बताया है, स्टेप बाय स्टेप बताए हैं, तो इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
नमस्ते, मैं हूं उज्ज्वला और स्वागत करती हूं आप सभी का हमारा हिंदी चैनल creative fashion में। यहां पर आप सिलाई से जुड़े सभी वीडियोस फ्री में देख सकते हो।
dhoti salwar बनाने के लिए हमें ढाई मीटर कपड़ा चाहिए होगा, जिसमें सभी साइज़ के लिए dhoti salwar आराम से बनती है। तो उसके लिए मैंने ढाई मीटर नेट का कपड़ा लिया है और ढाई मीटर मैंने लाइनिंग लिया है क्रेप का। आप कॉटन का लाइनिंग मत यूज़ कीजिएगा क्योंकि कॉटन के कपड़े में ड्रेप अच्छा नहीं आता। आप चाहो तो सैंटोन या फिर क्रेप का कपड़ा ले सकते हो। सबसे पहले हम क्रेप का कपड़ा यानी लाइनिंग के कपड़े पर कटिंग करेंगे। तो उसके लिए मैंने कपड़े को इस तरह से फोल्ड करके लिया है। अब इस कपड़े की चौड़ाई हमारी नॉर्मल कपड़े की चौड़ाई जितनी ही है 44 इंच। अब इसको डबल फोल्ड करके मैंने इस तरह से तिकोन में मोड़ कर लिया है। जब हम तिकोन में मोड़ते हैं तो नीचे की तरफ इस तरह से फोल्ड आए, इसका ध्यान रखिएगा, क्योंकि बेल्ट कटिंग के लिए हमें यहाँ पर अखंड कपड़ा मिलेगा। अब हम यहाँ पर कटिंग करेंगे क्योंकि तिकोन में ही हमारा पूरा पैर के दो हिस्से निकल आते हैं और जो ऊपर की तरफ कपड़ा बचता है वो हमारे बेल्ट के लिए काम आएगा। तो आपका चाहे साइज़ कोई भी हो, यहाँ इस तिकोन में हमारे दो पैर आराम से कटिंग होके आते हैं। तो ये हो गया हमारा तिकोन और ये हो गया ऊपर का कपड़ा जिसमें हम बाद में बेल्ट का कटिंग करेंगे। तो इसे थोड़ी देर के लिए हम साइड में रख देते हैं। अब हम शुरू करेंगे यहाँ पर नाप डालने के लिए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर टेप और एक चौक लूँगी। अब हमें क्या करना है, ये जो फोल्ड वाली साइड है इस साइड में हमें कोई नाप नहीं डालना। ये जो खुली साइड है यहाँ पर हमें लंबाई का नाप डालना होता है, बस इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। तो लंबाई का नाप डालने के लिए सबसे पहले हमें बेल्ट देखना पड़ता है कितना इंच का हम ले रहे हैं। जैसे कि मैं छः इंच का बेल्ट ले रही हूँ तो छः इंच पे मैंने पकड़ा है और छः इंच को मैंने इस तरह से यहाँ पर रखा है। आप चाहो तो बेल्ट पाँच इंच की या सात इंच की भी रख सकते हो। तो मैंने छः इंच ली है इसलिए छः इंच मैंने ऊपर की तरफ छोड़ा है और फिर नीचे की तरफ हम लंबाई देखेंगे। मेरी तैयार लंबाई थर्टी नाइन इंच है तो एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे सिलाई मार्जिन के लिए, तो चालीस इंच पे मैंने मार्क कर दिया। अभी तो मैंने चालीस इंच पे मार्क किया है, लेकिन बाद में हम देखेंगे कि इतनी लंबाई में मेरा होता है या नहीं। अब हम ये मोरी वाले dhoti salwar बना रहे हैं, तो इस नोक को पकड़ेंगे और इस निशान के ऊपर रखेंगे। इससे क्या होता है, हमारी जो मोरी है वो बिल्कुल सीधे में कटेगी, बिल्कुल भी टेढ़ी नहीं आएगी। तो ये बहुत परफेक्ट फॉर्मूला है। अब ये जो नाप निकलता है ये देखेंगे कितना है, क्योंकि मोरी जो है मेरी वो साढ़े छः इंच है, तो एक इंच सिलाई मार्जिन का लगेगा। तो देखते हैं ये साढ़े सात इंच आता है या नहीं। तो साढ़े सात इंच पे मैंने पकड़ा, लेकिन टेप जो है वो मेरा आगे की तरफ निकल जा रहा है, मतलब ये मुझे कम पड़ रहा है। अब अगर कम पड़ रहा है तो मैं इसको उठाऊंगी और ऊपर की तरफ रखूंगी।
अब देखो, ये निशान के ऊपर मैं दो इंच इसको लेके जाऊँगी, तब जाके मेरी मोरी की चौड़ाई यहाँ पर बैठ जाएगी। अगर आपको सिर्फ एक ही इंच ऊपर लेना पड़ता है तो एक ही इंच लीजिएगा, आधा इंच ही ऊपर लेना पड़ता है तो आधा इंच ही लीजिएगा। आप अपने हिसाब से इसको ऊपर चढ़ा के रखिएगा। तो मैंने दो इंच रखा, तब जाके मेरा साढ़े सात इंच मोरी का नाप यहाँ पर परफेक्टली बैठ गया है। अब ये जिस तरह से फोल्ड हुआ है कपड़ा, उसी हिसाब से हमें लाइन ड्रॉ करनी है। इससे हमारी मोरी टेढ़ी नहीं होती, बिल्कुल सीधे में कटती है। तो ये बहुत ही परफेक्ट फॉर्मूला है। अब ये मोरी मतलब बॉटम लाइन हमारी यहाँ पर तैयार है। यहाँ पर दो चीज़ें ज़रूरी है। एक, हमने दो इंच इसको ऊपर चढ़ाया है, मतलब हमारी दो इंच लंबाई यहाँ पर कम हो गई है। अब वो दो इंच कवर करने के लिए मैं नीचे की तरफ एक्स्ट्रा की मोरी की पट्टी लगाऊंगी। या तो आप एक्स्ट्रा की मोरी की पट्टी नीचे की तरफ लगा सकते हो, या फिर आप ऊपर की तरफ बेल्ट की लंबाई बढ़ाकर भी अपनी लंबाई को कवर कर सकते हो। और एक ज़रूरी बात, जब भी हम ये नोक पकड़कर ऊपर की तरफ रखते हैं तो खुली वाली साइड की तरफ ही हमें इसे रखना है, ना कि फोल्ड वाली साइड पर। अब चलो हम आगे बढ़ते हैं। अब हमें यहाँ पर मतलब खुली साइड की ओर ही आसन का नाप डालना है। तो आसन का नाप डालने के लिए सबसे पहले जितना हमने बेल्ट रखा है, जैसे कि छः इंच का बेल्ट रखा है तो छः इंच ऊपर की तरफ टेप रखा है। अब वहाँ से साढ़े तेरह इंच पर मैं मार्क करूँगी, क्योंकि मेरा हिप साइज चालीस इंच है, उसका तीसरा भाग करना है मुझे, जो कि आया है साढ़े तेरह इंच। तो मैं बराबर से साढ़े तेरह इंच पर मार्क करूँगी। जितना भी आपका हिप साइज है उसका तीसरा हिस्सा लीजिएगा। अब उसके बाद उसी मार्क पर दो इंच हम इस तरह से एक लाइन बनाएंगे। तो ये सभी साइज के लिए दो इंच लीजिएगा, बच्चों के लिए एक से डेढ़ इंच रखिएगा। अब ये वाली लाइन सीधी ऊपर की तरफ ड्रॉ करेंगे और यहाँ से हम इस तरह से गोलाई देंगे आसन के। तो बस हो गया dhoti salwar का नाप। अब हम इसकी cutting करेंगे। तो ये मैंने आसन यानी क्रॉच कट कर दिया। अब नीचे की तरफ बॉटम यानी मोरी का cutting करेंगे। तो जैसी लाइन बनाई है बस उसी लाइन के ऊपर से मैंने cutting कर दिया है। तो ये मोरी भी हमारी कट चुकी। अब हमें क्या करना है, इस और इसका एक नोक होता है, उस ट्रायंगल यानी तिकोन का एक नोक होता है, उस नोक को उठा के बस थोड़ा सा हमें यहाँ पर राउंड शेप करना है इस तरीके से। एक डेढ़ से दो इंच अंदर की तरफ लेके इस तरह से राउंड शेप करिएगा और उसी के ऊपर से cutting कर दीजिएगा। तो जो हमने ट्रायंगल में यानी तिकोन में कपड़ा फोल्ड किया था उसका ये कोना है, तो इसे हम कॉर्नर कहेंगे। अब इसे मैं फिर से एक बार अच्छे से रखूंगी और आपको दिखाऊंगी। तो ऊपर की तरफ यहाँ पर हमारा क्रॉच एरिया कटा है, नीचे की तरफ बॉटम यानी मोरी कटी है। अब मैं इसको फोल्ड करके बस थोड़ी देर के लिए साइड में रख दूंगी। और ये नेट का कपड़ा मैंने लिया है फोल्ड करके, इस साइड में खुली साइड है और इस साइड में बंद वाली साइड है। और इसकी चौड़ाई नॉर्मल कपड़े की तरह 44 इंच यानी 44 इंच है। अब इसको भी मैं तिकोन में मोड़ दूंगी, जिस तरीके से हमने क्रेप का कपड़ा मोड़ कर लिया था, सेम तरीका।
और इसके ऊपर लेंगे वही लाइनिंग का कपड़ा जो हमने कटिंग करके साइड में रखा था। तो ये पैटर्न खोलकर यहाँ पर रखेंगे। रखते वक्त ध्यान रखना है, ये आसन वाली साइड खुली और ही रहेगी, तो बस इसका ध्यान रखिएगा। तो देखिए उसी शेप में मैंने इसको यहाँ पर रख दिया जैसे हमने कटिंग किया था। अब इसे मैं कट करके लूँगी। नीचे की तरफ हमारा बॉटम होगा, ऊपर की तरफ हमारा क्रॉच है, लेकिन उसके पहले एक्स्ट्रा का कपड़ा हम कट कर देंगे। अब ये जो एक्स्ट्रा का कपड़ा निकल रहा है ना ऊपर की तरफ, उसी में से हम बेल्ट का कटिंग करने वाले हैं। तो ये देखिए इस और भी हमें जैसा है वैसा कटिंग करके लेना है। तो इससे ऊपर का कपड़ा अलग हो जाएगा जिसमें हम बेल्ट का कटिंग करने वाले हैं। तो इसमें हमारा बेल्ट कटेगा। तो इसे मैं थोड़ी देर के लिए साइड में रखूंगी। अब देखिए ये एकदम बिल्कुल सेम कट हो चुके हैं, लाइनिंग और नेट बिल्कुल दोनों सेम कट हो चुके हैं। अब मैं इसे खोलकर एक दूसरे के ऊपर रखूंगी। तो देखिए इसे मैं यहाँ से सबसे पहले लाइनिंग को हटाऊंगी और फिर नीचे का जो नेट का कपड़ा है, ये दो पीसेस निकल के आए हैं दो पेयर के, तो इसे मैं खोल कर लूँगी। ये मैंने इसको खोल कर ले लिया। अब देखिए मैंने किस तरह से रखा है। और ये दो पेयर के दो पैटर्न हैं, मतलब ये दो नेट के पैटर्न हैं दो पेयर के। तो उसमें से एक को मैं साइड में रखूंगी, क्योंकि एक पैर का मैं आपको बनाना सिखाऊंगी, सेम उसी तरीके से दूसरे पैर का बनेगा। तो एक को मैं उठाकर साइड में रखूंगी। और ये जो लाइनिंग है इसमें भी हमारे पैर के दो पैटर्न हैं, तो उसमें से भी मैंने एक को साइड में रखा है और एक को यहाँ पर अच्छे से मिलाते हुए रखा है। तो नीचे का नेट और ऊपर का लाइनिंग दोनों को अच्छे से मिलाते हुए रखना है। और सबसे पहले हमें एक काम करना है, यहाँ पर पिंस लगा कर लेने हैं। पिंस इसलिए लगाने हैं क्योंकि हमें नेट का कपड़ा और लाइनिंग का कपड़ा दोनों एक दूसरे को अटैच करके लेने हैं। तो सिलाई लगाते समय कपड़ा ऊपर नीचे ना हो, इसलिए पिंस लगा कर लिए हैं। अब मैं इसको फिर से फोल्ड करके लूँगी। ये मैं फोल्ड इसलिए कर रही हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखो यहाँ पर मैंने अच्छे से फोल्ड किया और उसी पोजीशन में मैं रखूँगी जिस पोजीशन में हमने इसका कटिंग किया था। तो ये देखिए मैंने वैसा ही रखा। अब देखिए हमें क्या करना है। ये जो नोक है यहाँ पर हमने देखो थोड़ी सी गोलाई देके कट किया था, इसे हम कॉर्नर कहेंगे। तो इस कॉर्नर को यहाँ पर मैं पकड़ूंगी और यहाँ से हम किनारे से सिलाई लगाते हुए ये देखिए यहाँ पर आएंगे, फिर हम क्रॉच की ओर सिलाई लगाएंगे और फिर नीचे की तरफ जाएंगे।
अब ये आधा हिस्सा तो सिलाई लगाकर हो गया। अब आधा हिस्से की शुरुआत फिर से उसी नोक से करते हुए यहाँ पर आएँगे क्रॉच की ओर और नीचे की तरफ़। तो इस तरीके से हमें दो भागों में सिलाई लगाकर ये नेट और लाइनिंग एक दूसरे को अटैच करने हैं। तो देखो ये क्रॉच की साइड है, मतलब आसन की साइड है, और ये है नोक यानी कॉर्नर, इसे हम कॉर्नर कहेंगे। तो कॉर्नर से हम सिलाई लगाना शुरू करेंगे, मतलब यहाँ से। तो बस किनारे से सिलाई लगानी है ताकि हमारा लाइनिंग और नेट का कपड़ा दोनों एक दूसरे को अटैच हो जाए। तो मैं किनारे से सिलाई लगा रही हूँ। यहाँ पर हम आसन की ओर आ गए हैं। यहाँ पर भी हमें किनारे से सिलाई लगानी है। तो इस तरीके से अब हम नीचे की तरफ़ जाएँगे। तो यहाँ तक मैंने सिलाई लगा दी। आप चाहो तो यहाँ मोरी के और भी सिलाई लगा सकते हो, लेकिन मैं नहीं लगा रही हूँ, इसे मैं खुला ही छोड़ रही हूँ। तो एक साइड तो हो गई। अब फिर से हम उसी कॉर्नर की ओर आएँगे यानी नोक की ओर, और, यहाँ से फिर से हम इस साइड की सिलाई को शुरू करेंगे। तो इसे मैंने पलट कर ले लिया और यहाँ से मैं सिलाई को शुरू करूँगी।
हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में ये वाला बेल बटन दबाइए ताकि हर एक वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे।
सिलाई लगाते हुए हम आ गए हैं क्रॉच की ओर। यहाँ पर हमारा क्रॉच यानी आसन है। ये मैं आपको इसलिए बता रही हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो कि कहाँ पर कौन सा पार्ट है। तो ये सिलाई लग चुकी है। अब देखो मैंने सिलाई लगा दी है, यहाँ पर आप देख सकते हो सिर्फ लाइनिंग और नेट का कपड़ा एक दूसरे को अटैच किया है, बाकी हमने कुछ नहीं किया। ये देखिए इस तरीके से अटैच करके लिया है। अब ऊपर की तरफ भी सेम वैसा ही किया है, ये देखिए। तो लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों एक दूसरे को अच्छे से अटैच करके लिए हैं। बस मैंने बॉटम यानी मोरी की ओर यहाँ पर सिलाई नहीं लगाई है, ये मैंने खुला ही छोड़ा है। आप चाहो तो यहाँ पर भी सिलाई लगाकर ये दोनों एक दूसरे को अटैच कर सकते हो। अब सेम तरीके से मैंने ये दूसरा पैर भी तैयार करके लिया है, मतलब इसे भी मैंने लाइनिंग और मेन फैब्रिक यानी नेट का कपड़ा दोनों एक दूसरे को चारों ओर सिलाई लगाकर अटैच कर दिया है। अब इन दोनों पैरों के ऊपर हमें प्लेट्स लेने हैं। अब एक के ऊपर मैं आपको लगा के दिखाऊँगी तो एक को मैं साइड में रखूँगी। अब देखो ये हमारा क्रॉच एरिया मतलब आसन है, यहाँ नीचे की तरफ बॉटम यानी मोरी है और वहां पर कॉर्नर है। तो जहां पर आसन है वहां पर इस तरह से मार्क करना है, इस और भी और इस और भी, मतलब ये दोनों साइड में मैंने मार्क किया है। ये बड़ा मार्क किया है ताकि आपको नजर आए, आप छोटा सा ही कीजिएगा। दूसरा मार्क हमें यहाँ कॉर्नर पर करना है, ये हमारा कॉर्नर है तो उस कॉर्नर के ऊपर भी एक मार्क करना है। अब कॉर्नर को मैंने हाथ में ही रखा है और दूसरे हाथ से मैंने इस और को खोल दिया।
और ये देखिए कॉर्नर को ऊपर की तरफ रखा है और जो क्रॉच यानी आसन के दो मार्क्स थे वो साइड में चले गए हैं। अब देखो कॉर्नर से मार्क के लेके आसन के मार्क तक प्लीट्स होंगे और फिर कॉर्नर के मार्क से होते हुए आसन के मार्क तक प्लीट्स होंगे। तो आपको समझ में आ गया होगा दोनों साइड में हमें प्लीट्स लेने हैं और प्लीट्स की शुरुआत होंगी इस कॉर्नर से। तो देखिए इस कॉर्नर से हमें प्लीट्स लेना शुरू करना है। तो मैंने सुई और धागा लिया है क्योंकि ये मैं आसान तरीका आपको बता रही हूँ। तो सुई धागे की मदद से सबसे पहले हम प्लीट्स लेंगे। तो देखिए ये कॉर्नर का सेंटर है, तो इस तरीके से हमें इस साइड में प्लीट्स लेने हैं। तो एक एक प्लीट जो है वो मैं डेढ़ डेढ़ इंच के ले रही हूँ, इस तरीके से डेढ़ इंच चौड़ी। और जैसे जैसे मैं प्लीट लूँगी वैसे वैसे मैं उसको सिलती जाऊँगी। अब इन प्लीट्स को आप डायरेक्ट मशीन के ऊपर सिलकर भी ले सकते हो, लेकिन अगर आप नए सीख रहे हो तो इस तरीके से प्लीट्स लेने से आपको समझ में भी आएगा और ये अच्छे से बैठ भी जाएगा। तो इस तरीके से हमें प्लीट्स लेने हैं और प्लीट्स लेते समय हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि दो प्लीट्स के बीच में कोई हमें गैप नहीं छोड़ना है। जैसे आप वीडियो में देख सकते हो मैंने पास-पास प्लीट्स ले लिए हैं, उसी तरीके से लेने हैं। तो ये डेढ़ डेढ़ इंच चौड़े में प्लीट्स ले रही हूँ और जैसे जैसे प्लीट्स लूँगी वैसे वैसे मैं उसको टाका लगा रही हूँ ताकि ये पक्का हो जाए। आप चाहो तो पिंस भी लगाकर ले सकते हो। तो बस सिंपली हमें इस तरीके से प्लीट्स बनाते जाना है। और ये कहाँ तक बनाना है, तो जहाँ पर हमने आसन का निशान लगाया है वहाँ तक बनाना है। तो आप देख सकते हो जैसे जैसे हम प्लेट्स ले रहे हैं वैसे वैसे आसन का निशान पास आ रहा है। तो ये है आसन का निशान जहाँ पर हमने ये लगाया था। तो ये देखिए ये पूरे प्लेट्स यहाँ पर हो गए। इस तरीके से हमें प्लेट्स लेने हैं। तो ये नेट का कपड़ा है और इसका लाइनिंग क्रेप का है, तो इसका बहुत सुंदर ड्रेप आ गया है, आप देख सकते हो। और ये बहुत बहुत सुंदर लगता है dhoti salwar नेट का, आप एक बार इसे ज़रूर बनाइएगा। तो ये देखिए इस तरह से बहुत ही खूबसूरत हमारे प्लेट्स बन गए हैं और मैंने यहाँ पर गांठ लगाकर धागे को कट कर दिया। तो एक साइड के प्लेट्स हमारे बन चुके हैं। ये देखिए ये आसन है और ये प्लेट्स है। एक साइड के प्लेट्स बनने के बाद हम दूसरे साइड के प्लेट्स लेंगे। प्लेट बनाते समय इस चीज़ का ध्यान रखें कि इस तरह से ऊपर नीचे कपड़ा ना हो, तो हमें कपड़े को एकदम एक लाइन में लेना है इस तरीके से। और दूसरी ज़रूरी बात, ये जो दोनों प्लेट्स है ये जब हम बनाएंगे दोनों साइड के प्लेट्स, तो ये दोनों का फेस आमने सामने रहना चाहिए। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो इस तरीके से आमने सामने फेस रहेगा दोनों प्लेट्स का, दोनों साइड के प्लेट्स का, तो ये एक ड्रेप बनता जाता है। तो इस तरीके से मैं पूरे प्लेट्स लेने के बाद आपको समझा दूंगी।
तो ये देखिए, इस तरीके से हमारे जैसे जैसे प्लेट्स बन रहे हैं वैसे वैसे हमारा जो धोती का ड्रेप होता है वो तैयार होते जा रहा है और ये काफ़ी सुंदर लग रहा है। तो ये देखिए, क्रॉच के यानी आसन के निशान तक हमने प्लेट्स बना दिए हैं और दोनों साइड के प्लेट्स बनने के बाद आप देख सकते हो कितना सुंदर यहाँ पर ड्रेप आया है। अब ये हमारा बॉटम है और ये आसन है और ये इस साइड का आसन यानी क्रॉच है। अब सेम तरीके से मैंने दूसरे पैटर्न के ऊपर भी इसी तरीके से प्लीट्स लगाकर ले लिए हैं। अब हम बेल्ट का कटिंग करेंगे। तो जो हमारा बचा हुआ कपड़ा था वो मैंने ले लिया है। सबसे पहले लाइनिंग के ऊपर बेल्ट का कटिंग करेंगे, तो इसे मैंने खोल कर ले लिया। हिप है हमारा 40 इंच, उसका आधा होता है 20 इंच। 20 इंच में हम साढ़े तीन इंच सभी साइज के लिए मिलाएंगे तो साढ़े तेईस इंच मेरा हो गया। साढ़े तेईस इंच पर मार्क किया है और वहीं से मैंने कटिंग किया। अब बेल्ट की लंबाई कितनी लेनी है, 6 इंच तैयार बेल्ट है तो 2 इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे, उसमें से 1 इंच सिलाई मार्जिन का रहेगा और 1 इंच हमें नाड़िया डालने के लिए फोल्ड करना होता है। अब नीचे की तरफ फोल्ड था तो वो मैंने कट कर दिया, तो ये 2 पीस हो गए बेल्ट के इस तरीके से। अब हमें नेट के कपड़े के ऊपर भी सेम तरीके से कटिंग करना है, तो इसे मैं खोल कर लूँगी। खोलने के बाद इसे भी मैंने फोल्ड करके रखा है और उसके ऊपर ये लाइनिंग का कपड़े रख दिया। तो ये 2 लेयर है और नीचे की तरफ भी 2 लेयर है नेट के, तो ये लेयर्स हम कट कर देंगे। अब देखिए लाइनिंग के कपड़े के ऊपर एक एक नेट का पीस हम रख देंगे। तो सीधी साइड के ऊपर सीधी साइड रखनी है। अब देखो यहाँ तीनों ओर से हमें सिलाई लगानी है और सेम तरीके से यहाँ नीचे और इस साइड से हमें सिलाई लगानी है। तो ये आमने वाला सामने वाली साइड खुली रहेगी। तो देखिए मैंने सिलाई लगाकर ले ली है और बस ये वाली साइड मैंने खुली रखी है। अब हमें इसे पलट कर लेना है। तो पलटने से जो अंदर की तरफ सीधी वाली साइड थी वो बाहर आ जाएगी और सिलाई अंदर चली गई है। तो सेम तरीके से इसे भी मैंने पलट दिया है। तो बेल्ट के दोनों पैटर्न मैंने पलट कर ले लिए हैं। तो इस तरीके से ये हमारा बेल्ट तैयार हो जाएगा। अब इस बेल्ट को हम अटैच करेंगे हमारे पैटर्न के ऊपर। तो बेल्ट को यहाँ पर मैंने सेंटर मार्क किया है और इसे मैंने खोल दिया। तो ये बेल्ट का एक पैटर्न है, एक पैर में एक पैटर्न लगेगा। खुली वाली साइड नीचे की तरफ रहेगी। अब सेंटर को सेंटर मैच करते हुए रखना है और देखना है ये जो प्लीट्स हमने लिए हैं ये बराबर से आ रहे हैं या नहीं। तो इस और में ये थोड़ा एक्स्ट्रा हो रहा है, तो मैं क्या करूँगी, यहाँ पर एक टाका खोलूंगी और प्लीट्स को बढ़ा कर लूँगी इस तरीके से। इस तरीके से हम जो कपड़ा है वो कवर करेंगे। तो यहाँ पर मेरा एक्स्ट्रा हो रहा था इसलिए मैंने प्लीट्स ले लिए। और अगर आपको लगता है कि प्लीट्स का पैटर्न कम पड़ रहा है बेल्ट को तो एक आध दूसरा प्लीट खोल दीजिएगा। तो इस तरीके से हमें एडजस्ट करके रखना है। अब ये बराबर से हो गया है। अब हम क्या करेंगे, बेल्ट को कैसे जोड़ेंगे, तो देखो सेंटर को सेंटर मिलाना है अच्छे से और इसको इस तरह से पलट कर रखेंगे और यहाँ पर सेंटर को मैच करते हुए रखना है और फिर हमें यहाँ पर सिलाई चलानी है।
तो इस तरीके से हम बेल्ट को जोड़ लेंगे और सेम तरीके से मैं इस वाले पैटर्न में भी बेल्ट को जोड़ कर लूँगी। तो देखिए यहाँ पर भी मैंने उस बेल्ट को पैटर्न को रख दिया और यहाँ से मैं सिलाई चलाऊँगी। तो दोनों में हमें सिलाई चला कर लेनी है। तो वीडियो में आप देख सकते हो इस तरीके से हम सिलाई लगा कर लेंगे। तो बस इस चीज़ का ध्यान रखना है कि बेल्ट का सेंटर और हमारे नीचे वाली प्लेट का सेंटर एक आना चाहिए। तो ये देखिए बेल्ट लग चुकी है, एकदम बराबर से लगी है। अब मैं इसे इस तरह से सीधे में पलट दूँगी और इसे मैं फिर से उल्टे में ले लूँगी। तो इसे मैंने फिर से एक बार उल्टी साइड से लिया है, क्योंकि ये जो सिलाई मार्जिन है, इस सिलाई मार्जिन को बेल्ट की ओर हमें रखना है और उसके ऊपर से प्रेस स्टिच लगानी है। तो ये देखिए सिलाई मार्जिन को ऊपर की तरफ यानी बेल्ट की तरफ रखना है पूरी तरह से फ्लैट करके, और उसके ऊपर से हमें ये सिलाई लगानी है। तो इससे फिनिशिंग आ जाता है। अब सेम तरीके से मैंने ये दूसरा पैटर्न भी रेडी करके ले लिया है। दोनों में हमारी बेल्ट लग चुकी है। अब दोनों को एक दूसरे के ऊपर इस तरह से रखेंगे, मतलब सीधी साइड दोनों की अंदर की तरफ रहे और फिर दोनों साइड के आसन यानी क्रॉच को मिला के रखना है। तो देखिए क्रॉच यानी आसन को मिला के रखा है। अब हमें यहाँ से ऊपर से नीचे इस तरह से आसन की सिलाई लगा कर लेनी है और इस साइड में भी हमें सिलाई लगानी है। लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पर दो इंच पर मैंने एक मार्क किया है और एक इंच पर एक मार्क किया है। तो इस तरीके से हमें एक इंच और दो इंच पर एक एक मार्क किया है। अब यहाँ से यहाँ सिलाई लगेगी, फिर ये जो गैप है यहाँ पर सिलाई नहीं लगेगी और उसके नीचे हम पूरी सिलाई आसन की लगा देंगे। तो हमें बस एक इंच का गैप छोड़ते हुए सिलाई लगानी है। तो देखिए ये वाली जो साइड है, ये कोई भी एक साइड डिसाइड कीजिएगा कि वो बैक वाली साइड रहेगी और वहाँ पर पूरी सिलाई आसन की लगा दीजिएगा। तो ये पूरी सिलाई लगा दी। अब ये वाली जो साइड है ये मैं आगे के लिए रख रही हूँ यानी फ्रंट के लिए। तो यहाँ पर देखिए ये आसन की सिलाई लग चुकी। अब हम बेल्ट की तरफ आ गए हैं। तो यहाँ पर जो हमने निशान लगाया था एक इंच का गैप, वो हमें छोड़ना है क्योंकि यहाँ से हमारी नाड़ा अंदर की तरफ जाता है। तो वहाँ पर मैंने गैप छोड़ दिया और ऊपर की तरफ सिलाई लगा दी। तो ये देखिए हमने पूरी सिलाई लगा दी है। और मैं आपको बताती हूँ जहाँ पर हमने गैप छोड़ा है मतलब सिलाई नहीं लगाई, वो इस तरह से होल बना रहेगा। अब देखिए यहाँ पर ये हमने सिलाई लगाई थी तो ये फ्रंट के लिए हमने छोड़ा था। तो ये देखिए यहाँ पर गैप छोड़ा है तो यहाँ पर ये इस तरह से होल बनेगा।
और बाकी हमने पूरे में सिलाई लगा दी है। अब इस सिलाई को, सिलाई मार्जिन को इस तरह से हम फ्लैट करके लेंगे और इसके किनारे से यहाँ तक सिलाई लगाएंगे, फिर यहाँ तक और फिर ऊपर की तरफ। तो इस तरीके से हमें किनारे में सिलाई लगा कर लेनी है, इससे हमारा फिनिशिंग आता है। और सेम तरीके से हम दूसरी साइड में भी करेंगे। तो देखिए इस साइड में भी इस सिलाई मार्जिन को मैं फ्लैट करके लूँगी और इसके किनारे से मैं सिलाई लगाऊंगी, यानी बैक में भी हमें करना है वैसे ही और फ्रंट में भी। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने ये इस तरह से इसको खोल दिया है और इसके किनारे से मैं सिलाई लगा रही हूँ। अब यहाँ जितना बेल्ट है हमारा वहीं तक हमें सिलाई लगानी है और फिर ऊपर की तरफ घुमाकर किनारे से सिलाई लगा दी। तो ये हो गया। अब मैं इस साइड का लूँगी। तो फ्रंट यानी आगे का और पीछे का दोनों साइड में हमें करना है। सिर्फ किनारे से सिलाई लगानी है और जहाँ तक बेल्ट है वहीं तक लगानी है। तो ये हमारी सिलाई हो चुकी। तो दोनों साइड में मैंने सिलाई लगा दी है, आप देख सकते हो। अब हमें नाड़े के लिए ऊपर की तरफ से पट्टी नीचे की तरफ फोल्ड करनी है, एक एक इंच, सिर्फ एक एक इंच ही करनी है, उससे ज़्यादा नहीं करनी। और फिर गोलाई में सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए ये होल है हमारा, यानी ये फ्रंट वाली साइड है। तो इस तरीके से मैंने एक इंच नीचे की तरफ इसको मोड़ दिया है और बस मैं किनारे से सिलाई लगा रही हूँ। तो बस पूरी गोलाई में हमें सिलाई लगानी है, बाकी कुछ नहीं करना है। तो ये देखिए पूरी गोलाई में मैंने यहाँ पर ये सिलाई लगाकर पट्टी को फोल्ड करके ले लिया है। और यहाँ पर जो ये होल था, यहाँ से हमारा नाड़ा यानी ड्रॉस्ट्रिंग अंदर की तरफ चली जाएगी। अब हम बढ़ते हैं आगे। तो ये देखिए अब ये ऊपर का तो हो गया, लेकिन ये नीचे की तरफ का हमने अभी फिटिंग भी नहीं किया है और ना ही मोरी जोड़ी है। तो हम मोरी के लिए कपड़ा कटिंग करेंगे, यानी बॉटम के लिए। तो देखिए इस तरीके से लाइनिंग का कपड़ा मैंने फोल्ड करके उसके ऊपर ये Canvas की पट्टी रख दी है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था, मैं दो इंच चौड़ी मोरी लगाऊंगी क्योंकि उतनी लंबाई हमारी कम हो गई थी। तो दो इंच चौड़ी मैंने Canvas की पट्टी काटी है और जो लाइनिंग का कपड़ा होता है वो Canvas से एक्स्ट्रा का सिलाई मार्जिन रखते हुए कट करना है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हो। अब उसके आगे जो लाइनिंग का कपड़ा है उसे खोलकर मैंने लिया और उसको नेट के कपड़े के ऊपर रखकर मैंने उसी के मेजरमेंट का नेट का कपड़ा कटिंग किया है। अब उसके ऊपर ये Canvas की पट्टी रखेंगे और इसकी चौड़ाई कितनी ली है मैंने, तो मेरा मोरी जो था वो साढ़े सात इंच था सिलाई मार्जिन के साथ, तो उसका डबल पंद्रह इंच हो गया। तो मैंने एक्स्ट्रा एक इंच लेकर सोलह इंच पे इसको कट किया है। अब सेम तरीके से मैंने दूसरे पैर की पट्टी भी कट करके ले ली है, यानी दोनों मोरी कट करके ले लिए हैं। नीचे की तरफ नेट है, ऊपर की तरफ लाइनिंग है और उसके ऊपर ये Canvas की पट्टी रखते हुए हमें सिलाई लगानी है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हो।
और एक्स्ट्रा की जो साइड में पट्टी बचती है उसे मैंने कट कर दिया। इसी तरीके से दूसरी पट्टी भी मैंने रेडी करके ले ली है। अब इसे हमें यहाँ मोरी में लगाना है, यानी बॉटम में। तो देखो उल्टी साइड के ऊपर इस तरह से मैंने इसको पट्टी को रख दिया है और यहाँ से हमें सिलाई लगानी है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर सिलाई लगा कर लूँगी। तो देखिए लाइनिंग अगर आपका एक्स्ट्रा हो रहा है तो इस तरह से आप प्लेट ले सकते हो। तो ये मैंने सिलाई लगा दी। अब देखो इसे हम सीधे साइड में पलटेंगे इस तरीके से और ये जो सिलाई मार्जिन है इसको अंदर की तरफ लेते हुए इस पट्टी को पलट कर यहाँ पर किनारे से सिलाई लगा कर लेनी है। तो आप वीडियो में देख सकते हो इसे हमने सीधे साइड में पलट कर लिया है और लगाया था उल्टी साइड में। अब ये पट्टी लगकर हो चुकी है। अब बीच में आप दो से तीन आ, सिलाई लगा सकते हो। अगर आप नहीं लगाना चाहते तो ना भी लगाए, कोई प्रॉब्लम नहीं होती, क्योंकि वैसे भी ये नेट का कपड़ा होता है तो इसके ऊपर डिज़ाइन या सिलाई दिखेगी नहीं। तो इस तरीके से सिलाई मैंने लगा दी और साइड का एक्स्ट्रा की जो पट्टी थी वो हमने कट कर दी। अब सेम इसी तरीके से दोनों साइड की मोरी यानी बॉटम पट्टी मैंने लगा कर ले ली है, दोनों पैर में जोड़कर ले ली है। अब इसे अच्छे से मिलाएंगे और इसका हम फिटिंग करेंगे। तो इसके एक, एक दूसरे के ऊपर अच्छे से रखना है। अब यहाँ से इसकी फिटिंग की सिलाई शुरू करेंगे यहाँ क्रॉस तक और क्रॉस से लेके फिर नीचे यहाँ बॉटम तक आ जाएंगे। तो इसकी फिटिंग की सिलाई हम लगाकर ले लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ से मैंने शुरू किया है। इसको अच्छे से मिलाते हुए एक इंच सिलाई मार्जिन लेते हुए जब हम क्रॉच की ओर जाते हैं तो क्रॉच यानी आसन की ओर आते आते आधा इंच ही सिलाई मार्जिन होना चाहिए और फिर वहाँ से नीचे जाते जाते ये बॉटम तक एक इंच सिलाई मार्जिन कर दीजिएगा। तो ये देखिए यहाँ पर ये छोटी सी प्लेट आ गई, मैंने ले ली। जब भी आपको इस तरह से प्लेट लेने की ज़रूरत पड़ती है तो आप ऊपर की तरफ ही प्लेट ले लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर प्लेट दिखती नहीं है। अब बॉटम की ओर साढ़े छः इंच पर मैंने मार्क कर दिया है मोरी का और वहाँ से सिलाई लगा दी। और ये हमारी dhoti salwar तैयार है। अब इसका लुक आपके सामने है, बहुत ही सुंदर लग रही है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कैसा रहा आज का वीडियो बताना ज़रूर। अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और कोई डाउट्स है तो ज़रूर पूछना। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना। Bye bye.